बरसात का सीज़न है, चलो बनाते हैं कुछ फिंगर फ्राइज़। उसके लिए आपको पानी लेना है, उसमें बेसन डालना है, फिर हल्दी मिर्च नमक डालना है, उसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। ये जो छोटे-छोटे बबल्स दिख रहे हैं, आप इसको भी अच्छे से मिक्स कर लो। देन उसके बाद आपको आलू को फिंगर फ्राइज़ की शेप में कट करके बहुत थिन कट करना है और उसको फिर मटेरियल के अंदर डिप कर लेना है। When this material is very very thin, अगर आप चाहो तो उसको थिक भी बना सकते हो। इस पेस्ट में आपको अच्छे से उसको सोक करने के लिए थोड़ी देर रख देना है। जैसे ये सोक कर लेते हैं देन उसको बाद आपको उसको गर्म ऑयल में अच्छे से <laughs> फ्राई करना है। एंड फ्राई आप अपनी विश से कर सकते हो। अगर आपको इसको गोल्डन कलर में रखना है देन गोल्डन ही रखना है, then it is okay, up to you. But अगर आप इसको और ब्राउन शेड करना चाहते हो तो आप एक बार और इसको फ्राई कर सकते हो। Then this is the creamy pasta <laughs> जो ट्राई किया था एक बार और।